priyanka chopra एक ऐसी इंडियन एक्ट्रेस हैं जो इंडिया को ग्लोबल मैप पर लेकर आई। इंडियन फिल्म्स के साथ साथ वो काफ़ी हॉलीवुड प्रोजेक्ट्स भी करती रहती हैं और ये इंडियन फैंस के लिए काफ़ी प्राउड की बात है। अब ऐसा क्या किया है प्रियंका ने कि वो आजकल फिर से वाहवाही ले रही हैं? तो बता दें कि हाल ही में priyanka chopra को चुना गया था एक इंटरनेशनल लग्जरी ब्रांड Bvlgari का ब्रांड एम्बेसडर, जिसके लिए priyanka chopra की फर्स्ट कमर्शियल हो चुकी है रिलीज, जहां priyanka chopra black bodycon dress में लग रही है एकदम लाजवाब। इसमें प्रियंका ने गले में पहना है एक ब्यूटीफुल Bvlgari का नेकलेस जो उनके लुक में चार चांद लगा रहा है। आपको बता दें कि लग्जरी ब्रांड Bvlgari को ज्वेलरी, जेम्स, वॉचेस और परफ्यूम्स के लिए जाना जाता है। priyanka chopra के साथ साथ Bvlgari की तीन और ब्रांड एम्बेसडर्स भी हैं, यानी Anne Hathaway, Zendaya and K pop star Blackpink की लीजा। ब्रांड ने लास्ट वीक ही एन और जेंडाया को फीचर करते हुए एक वीडियो को रिलीज किया था, जब वीडियो वायरल हो गया था। लेकिन पीसी के कई फैंस हो गए थे नाराज क्योंकि उन्हें उस वीडियो में प्रियंका और लीजा नहीं दिखे। लेकिन अब हो गया है प्रियंका का भी वीडियो Bvlgari के पेज पर रिलीज, जहां प्रियंका Bvlgari का एक गॉर्जियस सा नेकलेस और रिंग्स पहनकर ब्लैक ड्रेस में रोम में घूम रही हैं। इस वीडियो को प्रियंका के फैंस ने काफी पसंद किया है और कहा है कि वही है असली क्वीन। Bvlgari के सीईओ जीन क्रिस्टोफी बबीन ने भी प्रियंका के जुड़ने से लेकर ट्वीट किया और लिखा, मैं बहुत ही खुश हूं कि प्रियंका हमारे परिवार में शामिल हो गई है। मुझे भरोसा है कि हम एक साथ इम्पोर्टेंट सामाजिक मुद्दों के साथ कई प्रोजेक्ट्स पर भी काम करेंगे। वहीं इस बात पर एक्ट्रेस priyanka chopra ने कहा कि वो लग्जरी ब्रांड के साथ पार्टनरशिप की उम्मीद में हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मैं ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर के परिवार में शामिल होने पर काफ़ी प्राउड फील करती हूँ। मैं इस ब्रांड को थैंक यू कहना चाहती हूँ। Well, Priyanka definitely looks stunning. वैसे आपको बता दें कि priyanka chopra काफ़ी प्रोजेक्ट्स में आजकल काम कर रही हैं, फिर चाहे वो बॉलीवुड हो या हॉलीवुड। और बहुत ही जल्द हम सब उनको देखेंगे फरहान अख्तर की फिल्म जी ले ज़रा में alongside Katrina Kaif and Alia Bhatt.